Hey what's up guys, welcome to the DS1 course और आज की वीडियो में दो कोशिन सॉल्व करने वाले हैं binary search के उपर दोनों ही easy question होते हैं, लेकिन beginners को थोड़ा मुश्किल हो सकते हैं कई बार, तो समझ नहींगे, ठीक से समझेंगे पहला question है size of a binary tree, इसके बाद एक और question सॉल्व कर रहेंगे, which is max और min in a binary tree, ठीक है पहले इस question हो समझते है, size of a binary tree का मतलब क्या है कि इस binary tree के अंदर, given a binary tree, how many nodes are in this tree तो इस binary tree के अंदर कितनी nodes हैं, तो 1, 2, 3, 4, 5, मैंने numbering भी कर रखे हैं, ठीक है, तो इसके अंदर 5 है, इसके अंदर 3 है, इस वाले के अंदर सिर्फ एक ही node है, और इस वाले के अंदर 0 nodes है, ठीक है तो इस type का आपका question रहने वाला है, आपको basically root node दे रखे होगी, आपको बताना है, इस tree के अंदर कितनी nodes हैं, again recursive सोचना है, सोचना कैसे है, कि क्या होगा base case, उसके बाद सोचना है कि क्या होगा relation between a sub problem and a bigger problem, और उसके बाद उसको generalize कर देना है, और उसके बाद generalized code को आप लो अगें ज़रा समझते हैं, कैसे आप लोग relation निकाल सकते हो problem और sub problem के बीच में, base case क्या रहने वाला, base case null ही होगा, जब root हमारी null होगी, तो हमारा base case हीट हो जागा, और अगर null root है, अगर suppose करो ये function है, कि मैंने आपको size वाला function दे दिया, इसके अंदर null pass कर दिया, तो आप ब visualize हो गया, अच्छा, अब हमें निकालना है, problem और sub problem की बीच में, एक relation, अगर मैं आप लोगो को, इस सब problem का answer लाकर दे दूँँ, और साथ यात इस सब problem का answer लाकर दे दूँ, तो क्या आप मिरे को इस proper problem का answer लाकर दे सकते हो, इस बड़ी problem का answer लाकर दे सकते हो, तो आप गल इसमें जितनी नोट्स होंगी, साथ में इसमें जितनी नोट्स होंगी, साथ में overall जो यह root है, उसको भी तो add करना पड़ेगा, तो प्लस 1 कर दूँगा, तो मेरा proper इसका अंसर भी निकल आएगा, तो आप मुझे लाकर दो कि इस सब प्रॉलम कंदर कितनी नोट्स है, मैं बोल ठीक है, 3 प्लस 1, प्लस 1, तो 5, तो आप मुझे इस तरीके से 5 लाकर दे दोगा, और इसके अंदर 5 भी आंसर है, तो यह हमें मिल गया, एक relation प्रॉलम और सब प्रॉलम के बीच में, तो आप इसे हम generalize कर देंगे, और इसका code कर देंगे, तो generalize और code बहुत simple है, अगर root null है, तो left सब प्रॉलम में जाओ, ठीक है, इसका answer आप लोगों को मिल जाएगा, कैसे मिलेगा, वो recursion अपने आप समाल लेगा, इसका answer suppose करो कि आप लोगों को मिल चुका है, उसके बाद root.right का भी answer आप लोगों को मिल चुका है, ठीक है, इन दोनों को answer आप लोगों को मिल चुक है, तो यह similar question है, maximum इना binary tree, आप लोगो एक binary tree दे रखा है, और आप लोगों को बताना है, इसके अंदर कौन सी node है, जिसकी value सबसे आदा maximum है, ठीक है, maximum बोलो या minimum बोलो, minimum आपका दूसरा question होगा, similarity question होगा, हम maximum दिखते हैं, तो यहाँ पर हमें पता है, 5, 1, 7, 6, 9, यह आप infinity return करते हैं, ठीक है, तो यह आपका question है, बेसिकली, और आपको इसे solve करना है, again using recursion, यह सारे-सारे questions क्यों कर रहे हैं, यह basically आप लोगो foundation बन रहे हैं, आने वाले questions के लिए, जहाँ पर आप recursion, पर रिकर्शन, प्लीव फेद, और recursion, और binary tree को और ज्यादा advanced तरीक से समझ रह study on के लिए, तो maximum binary binary, खुद सोचो किस ते किस आप लोग निकाल सकते हैं, using recursion, और उसके बाद हम इसका solution लिखते हैं, यह रहा मेरा code, आप ज़्यादा समझते हैं, इस code को मैंने कैसे लिखा है, हमारी problem और subproblem के बिशे हम relation क्या है, तो यह हमारी problem है, इस subproblem से क्या क्या बन र maximum number कौन से है, तो मैं इस overall subject के अंदर maximum number बता सकता हूँ, वो कैसे, कि इन तीनों मैंसे जो भी maximum निकल का हैगा, वो ही मेरा answer होगा, तो यहां से मैं maximum बता रहा हूँ, आप लोग की 9 आ रहा है, कैसे आ रहा है, again, recursive leap of faith, 9 आपका आ रहा है, यहां से मैं आपको बोड़ रहा ठीक है, तो आपके पास अब तीन number से, 9, 7 और current node, which is 5, इन तीनों मैं से जो भी बढ़ा होगा, वो ही आप return कर दोगे, ठीक है, तो 9, 5 और 7 मैं से बढ़ा है, 9 तो आप 9 return कर दोगे, और उसी चीज़ को आप generalize करगे, अपना code भी कर सकते हो, ठीक है, code बहुत असान है, एक और चीज़, अगर root null है, कहीं पर root null है, तो आप वहाँ पर minus infinity return कर दोगे, ठीक है, minus infinity, यह क्यों return कर रहे हो, क्योंकि suppose करो, आप ऐसे किसी case से पहुंच गए, यहाँ से आप लोग को मिल रहा, suppose करो, one, और यहाँ पर आपका कुछ भी नहीं है, ठीक है, left में suppose करो, one है, right में कुछ भी नहीं, six के, तो six को क्या return करना चाहिए, इस case में, six को return करना चाहिए, यहाँ से one, right, यहाँ से one return होगा, और यहाँ से return होगा, minus infinity, तो one minus infinity और six में से बढ़ा क्या है, तो हम बोलेंगे भया, यहाँ से तो six ही बढ़ा है, तो यह इस case में फिर six return कर देगा, तो यहा मारन मनने क्या है अगर किसी भी जगह से सिर्फ एक ही नोड मिल रही आप लोग को ठीक है फाइव और सैवन और अपको यहां से अपने बड़ा हो जागा माइनस इंफिनिटी से क्योंकि माइनस इंफिनिटी सब्सक्राइब होता है तो 7 automatically बढ़ा ही हो जाएगा और वही हम चाहते हैं तो यहां से बढ़ा होगा 7 और 7 5 में से बढ़ाएगा है 7 तो इसलिए हम अगर नल मिलता है जैसे कि 5 के राइट में बिल रहा तो वहां आप लोगों का सेम टो से वैसे काम करने वाला है तो याला चलाकर देख लिए एक वारे किसी एक्जांपल के लिए सबसकर यह एक्जांपल है तो हमने 5 के लिए चला दिया तो 5 का नल है यह रूट नल नहीं है तो हम रिटन करा देंगे math.max of root.data, root.data क्या है 5, तो 5 और उसके बाद call करा दिया, हमने math.max of maximum root.left, ठीक है, यह वाला function हमने call करा दिया, left के लिए, तो हमने 7 के लिए call करा दिया, अब 7 के लिए चले है, क्या 7 null है, 7 null नहीं है, तो return करा दो math.max of root.data, यहां से return क्या हो रहा है, 7, ठीक है, 7, और उसके पाद root.left और root.right में से क्या निकल क्या आने वाला है, root.left भी minus infinity है, root.right भी minus infinity है, दोनों से बढ़ा क्या होगा, minus infinity बढ़ा होगा, obviously, तो data और minus infinity में से बढ़ा क्या होगा, 7, और minus infinity में से बढ़ा क्या होगा, 7 बढ़ा होगा, तो हम यहां से return कर देंगे, 7, ठीक है, तो यहा तो यहां से मीलने वाली है यहां से मिलेगा 7 में Mm और 7, left side से मिला, और 1 से मिला, यहां से, right से मिला, इसे 1, 7 और 1 में से बढ़ा क्या है, 7 बढ़ा है, उसके बाद 5 और 7 में से बढ़ा क्या है, 7 बढ़ा है, तो यह यहां से return कर देगा 7, तो इस तरीके से काम करेगा, ठीक है, तो बहुत ही असान था यहां वाला question भी, अगर हम बात करें इसकी time complexity और space complexity तो जो आप वह भी देख लेते हैं कि किस तरीके से इसकी complexity निकल के आती है तो आप लोग देख रहे हो हर एक road पर यह रहे हो हर एक node पर जा रहे हो लेकिन एक बार में आपका आपका call stack है, वो कितने deep में, जा रहा है एक बार में आपका call stack कितने deep में जा रहा है in 1 वा है आपका call stack जा रहा है जितनी भी iş root की, गी heart tier रहने वाली है, ृट्यूं इस冷 dyn अंदर, उपमी पर इसके अंदर ब्लिघ उकक्ते ह्ख, इसके अंदर space complexity इसी के साथ यह वाली वीडियो यहाँ पर खतम करते हैं, अगर वीडियो आपको पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना, कर देना सब्सक्राइब, मैं वह लोगा आपको नेक्श वीडियो में चलते हैं, बाबाई!